हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत ही अच्छे हैं। देखिए, आज हम लोग जो डिस्कशन का विषय है, आज जो हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, ये डिस्कस करने जा रहे हैं आईपीसी सेक्शन 309 यानी भारतीय दंड संहिता की धारा 309 के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि आत्महत्या से जुड़ा हुआ है। देखिए, अभी WHO की रिपोर्ट आई है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO की रिपोर्ट आई है, और WHO की रिपोर्ट के अनुसार, जो कि 2019 के अनुसार दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में जो भारत है, भारत की आत्महत्या दर सर्वाधिक बताई गई है। यानी WHO की रिपोर्ट है, जिस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि भारत में सुसाइड की रेट साउथ ईस्ट एशिया में अगर देखा जाए तो सर्वाधिक है। रिपोर्ट के अनुसार, इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की आत्महत्या दर प्रति एक लाख पर 16.5 है। विश्व में तीसरी सर्वाधिक महिला आत्महत्या दर 14.7 भारत की ही है। देखो, भारत में 2017 में आत्महत्या को गैर आपराधिक कृत्य घोषित किया गया था, परंतु भारतीय दंड संहिता की धारा 309 अभी भी समाप्त नहीं हुई है। अब देखिए, जो आईपीसी की धारा 309 है, इसमें किसे अपराधी घोषित किया जाए, किसे अपराधी ना घोषित किया जाए, यह भी क्वेश्चन उठता है। तो जो आईपीसी की धारा 309 है, इसके अनुसार जो व्यक्ति आत्महत्या करने का प्रयत्न करेगा उसे अपराधी घोषित कर निर्धारित सजा से निर्धारित सजा से दंडित किया जाएगा। यानी आईपीसी के सेक्शन 309 के तहत जो दंड का प्रावधान है, जो व्यक्ति सुसाइड के लिए कमिट हो रहा है उसको दंडित किया जाएगा। धारा 309 के अनुसार आत्महत्या करने का प्रयत्न एक जमानती संज्ञेय अपराध है तथा किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा यह विचारणीय अपराध की श्रेणी में आता है। इसमें सजा का जो प्रावधान किया गया है यह है एक वर्ष सादा कारावास। सादा कारावास का मतलब उससे कोई श्रम इत्यादि नहीं लिया जाएगा, या आर्थिक दंड, या उसके ऊपर कोई अर्थदंड लगा दिया जाएगा, अथवा उसको दोनों सजा दी जाएगी। अब सवाल ये उठता है कि क्या आईपीसी की धारा 309 को निरस्त किया गया है या नहीं किया गया है, या आगे क्या प्रावधान किया गया है। तो अभी हम लोगों ने सवाल उठाया, यानी क्वेश्चन है कि क्या इस कानून को यानी 309 को निरस्त किया गया है या कोई और कानून बनाया गया है। तो देखिए, अभी तक आईपीसी सेक्शन 309 को निरस्त नहीं किया गया है। भारतीय दंड संहिता की धारा 309 अभी तक लागू है।
हालाँकि संसद द्वारा, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, हालाँकि संसद द्वारा मानसिक स्वास्थ्य विधेयक मेंटल हेल्थ केयर बिल 2017 को पारित कर दिया गया, पार्लियामेंट के द्वारा इसे पारित कर दिया गया और ये मेंटल हेल्थ केयर एक्ट बन गया M H C A mental health care act बना और कब से लागू हो गया? तो 2018 में ये प्रभावी हो गया। यानी पार्लियामेंट के द्वारा हमारे mental health care act pass किया गया है। क्या है प्रोविज़न इसमें? इसके प्रावधान को देखिए। तो जो मेंटल हेल्थ केयर एक्ट है, इसने आईपीसी की धारा 309 के उपयोग की गुंजाइश को काफ़ी कम कर दिया है और आत्महत्या को केवल एक अपवाद के रूप में दंडनीय बनाने का प्रयास किया है। देखो, जो M M H C A mental health care act की धारा 115 एक है, इस 115 एक के अनुसार ये प्रावधान किया गया है कि आईपीसी की धारा 309 के बावजूद, क्योंकि अभी हम लोगों ने पढ़ा कि अभी भी आईपीसी की धारा 309 लागू है, तो इसके लागू होने के बावजूद यदि कोई व्यक्ति आत्महत्या करता है, यानी कोई व्यक्ति सुसाइड के लिए कमिट होता है, जब तक साबित ना हो जाए उसे अवसादग्रस्त समझा जाएगा तथा उपरोक्त कानून के तहत अभियुक्त नहीं होगा और ना ही दंडित किया जाएगा। ये बात क्लियर समझ में आई? यानी जब तक ये साबित ना हो जाए कि संबंधित व्यक्ति अवसादग्रस्त नहीं था, तब तक उसे अवसादग्रस्त ही माना जाएगा और उपरोक्त कानून के तहत यानी आईपीसी की धारा 309 के तहत उसे अभियुक्त नहीं माना जाएगा और ना ही उसे दंडित किया जाएगा। अब इसमें क्वेश्चन ये उठता है कि आखिर इसमें सरकार की भूमिका या ज़िम्मेदारी क्या है। तो जो एक्ट पास किया गया मेंटल हेल्थ केयर एक्ट, इसकी धारा 115 दो के अनुसार, यानी इसकी धारा 115 दो में यह प्रावधान किया गया है कि उपयुक्त सरकार का कर्तव्य होगा कि वह आत्महत्या का प्रयास करने वाले अवसादग्रस्त व्यक्ति को उचित देखभाल, पुनर्सुधार, उपचार प्रदान करे ताकि आत्महत्या के प्रयास की पुनरावृत्ति के खतरे को कम किया जा सके। ये मेंटल हेल्थ केयर एक्ट की धारा 115 दो में कहा गया है, यानी सरकार को यह आदेश किया गया है, सरकार का यह कर्तव्य निर्धारित किया गया है कि वो अवसादग्रस्त व्यक्ति के उपचार का प्रयास करे ताकि वो व्यक्ति दोबारा आत्महत्या की पुनरावृत्ति ना करे। ये बात समझ में आया? अब जो आईपीसी की धारा 309 है, इससे संबंधित क्या चिंताएँ हैं? देखो, इस धारा का उपयोग पीड़ित व्यक्ति को महत्वपूर्ण समय, यानी जो गोल्डन आवर होता है, उसमें इलाज से वंचित कर सकता है। गोल्डन आवर का मतलब जब व्यक्ति किसी घटना में इन्वॉल्व हुआ तो उसका एक घंटे का जो समय जिसमें उसको तुरंत इलाज की आवश्यकता होती है। तो इस धारा का उपयोग अगर किया जाए तो पीड़ित व्यक्ति को महत्वपूर्ण समय यानी जो उसका गोल्डन आवर है, उसमें इलाज से वंचित कर सकता है, क्योंकि ये केस कैसा बन जाएगा? मेडिको लीगल केस हो जाएगा। और मेडिको लीगल केस होने के कारण अस्पताल को उपचार करने हेतु पुलिस की अनुमति की आवश्यकता होती है। यानी जब तक उसमें परमिशन नहीं मिलेगा, तब तक मेडिकल लीगल केस डॉक्टर लेंगे नहीं। दूसरी बात इसमें यह मानी जाती है कि बेईमान अस्पताल अधिकारी इस स्थिति के दुरुपयोग की संभावना रहती है। ऐसा भी माना जाता है कि भ्रष्ट पुलिसकर्मियों द्वारा भी इसके दुरुपयोग की संभावना रहती है। इसके अलावा यह भी माना गया है कि पहले से ही अवसादग्रस्त व्यक्ति तथा उसके संबंधियों के लिए उनकी वर्तमान समस्याओं के अतिरिक्त आघात और उत्पीड़न झेलना पड़ सकता है। यानी सिंपल सी बात यह है कि अगर आईपीसी की धारा 309 लागू है तो उसमें जो चिंताएँ व्यक्त की जा रही हैं, वो ये चिंता व्यक्त की जा रही है। पहली बात तो ये, चूँकि केस कैसा है, मेडिको लीगल केस तो अगर इस केस को लेने में डॉक्टर देरी करेंगे तो गोल्डन आवर निकल जाएगा, और अगर गोल्डन आवर निकल जाएगा तो जो संबंधित व्यक्ति है, जो पीड़ित व्यक्ति है, उसके उपचार में अगर लेट हो जाएगा तो संभव है कि उसके लिए ये समय निकल जाने के बाद ज़्यादा कठिनाई हो, उसकी मृत्यु भी हो सकती है। दूसरी बात यह है कि अगर अस्पताल कर्मचारी या जो उसमें इन्वॉल्व लोग हैं, अगर वह स्थिति के दुर्भावना कर सकते हैं, दुरुपयोग कर सकते हैं। तीसरी खास बात यह माना गया है कि जिस व्यक्ति जो अवसादग्रस्त व्यक्ति है या जो उसके संबंधी है, वह पहले से ही समस्या से परेशान है। और इसके बाद अगर ये मेडिको लीगल केस बन जा रहा है तो पुलिस से केस को लिखाना, डॉक्टर को दिखाना, कई सारी समस्याएँ हो जाने से उनका आघात और उनका उत्पीड़न और बढ़ सकता है। ये बात समझ में आया? तो ये 309 को लेकर के चिंताएँ व्यक्त की जा रही हैं आईपीसी सेक्शन 309 को लेकर के 309 को लेकर के। इसका मतलब ये हुआ कि आईपीसी की सेक्शन 309 को समाप्त कर देना चाहिए, लेकिन आईपीसी की धारा 309 को जारी रखने के पक्ष में भी कई सारे तर्क दिए जा रहे हैं। और जो तर्क दिए जा रहे हैं उसमें यह तर्क दिया जा रहा है कि कई ऐसे मामले भी होते हैं कि जब लोग सरकारी दफ्तरों में अपनी मांगों को पूरा ना होने पर आत्महत्या की धमकी देते हैं। इन मामलों में जब पुलिस को संदेह होता है कि यह व्यक्ति आत्महत्या के धमकी देकर के सिस्टम पर दबाव बनाने अथवा ब्लैकमेल करने का प्रयास कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में 309 का प्रयोग आवश्यक हो जाता है। इसीलिए यदि 309 को निरस्त कर दिया जाए तो इन पर कार्रवाई कैसे होगी, यानी ये तर्क दिया जाता है, इसलिए 309 को लागू रखा गया है।
हालाँकि अब समय की मांग यह है कि धारा 309 को पुनः परिभाषित किया जाए, ताकि अवसादग्रस्त यानी मानसिक तनाव से पीड़ित व्यक्ति के खिलाफ इसका इस्तेमाल ना किया जा सके। ये बात समझ में आया? अब हम लोगों को यह देखना है कि आईपीसी की धारा 309 पर अब तक सुप्रीम कोर्ट और विधि आयोग के ने क्या क्या अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की है और सुप्रीम कोर्ट ने इस पे अपने कौन कौन से निर्णय दिए हैं। तो पहले सुप्रीम कोर्ट का निर्णय देखते हैं। देखिए तो सुप्रीम कोर्ट के बारे में देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट ने आईपीसी के 309 पे क्या क्या निर्णय दिया है। तो श्रीपत दुबल मामले में उन्नीस सौ चौरानबे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भारतीय दंड संहिता की धारा 309 जिसमें आत्महत्या के प्रयास को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है, अब विधिक नहीं है, बल्कि आत्महत्या जीवन का अधिकार है। जिस प्रकार बोलने के अधिकार में चुप रहने का अधिकार शामिल है, उसी प्रकार जीने के अधिकार में मरने का अधिकार शामिल है। इतना ही नहीं, जब व्यक्ति को आत्महत्या के प्रयास के लिए दंडित किया जाता है तो वह उस व्यक्ति के मानसिक संताप, शारीरिक संताप और व्यथा को अधिक बढ़ा देता है। यह एकमात्र अपराध है जिसमें असफल रहने पर दंडित किया जाता है, अतः अब यह विधिक नहीं है। लेकिन पुनः ज्ञानकौर मामले उन्नीस सौ छियानबे में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने पूर्ववर्ती निर्णय को पलट दिया, यानी जो निर्णय दिया था कि आईपीसी की धारा 309 अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, उसको पलट दिया और भारतीय दंड संहिता की धारा 309 को पुनः बहाल कर दिया, और ये कहते हुए कि राज्य द्वारा आत्महत्या को प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए, यह राज्य का दायित्व है कि वह प्रत्येक जीवन का संरक्षण करे। इस प्रकार हम लोगों ने यह देखा कि ज्ञानकौर बनाम पंजाब राज्य मामला उन्नीस सौ छियानबे में सुप्रीम कोर्ट ने 309 की संवैधानिक वैधता को बरकरार रखा। यह बात क्लियर समझ में आया। अब देखते हैं कि विधि आयोग ने क्या कुछ कहा है। तो 1971 में विधि आयोग ने अपनी बयालीसवीं रिपोर्ट में आईपीसी 309 को निरस्त करने की सिफारिश की और राज्यसभा द्वारा आईपीसी संशोधन विधेयक 1978 पारित कर दिया गया, परंतु जब लोकसभा में इसको पारित होने के लिए रखा गया तो लोकसभा भंग हो गई, यानी ये पास नहीं हो पाया। इसके बाद पुनः वर्ष 2008 में वर्ष 2008 में विधि आयोग ने अपनी 210वीं रिपोर्ट में कहा कि आत्महत्या के प्रयास करने वाले व्यक्ति के लिए चिकित्सा और मनोरोग देखभाल की जरूरत है, ना कि सजा की।
मार्च 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने भी संसद में इस धारा को हटाने की व्यवहार्यता पर विचार करने की सिफारिश की थी। ये बात समझ में आया? देखो, जो सुसाइड है, आत्महत्या है, इसमें प्रसिद्ध समाजशास्त्री एमाइल दुर्खीम की एक प्रसिद्ध अवधारणा है। उन्होंने कहा कि आत्महत्याएँ केवल मनोवैज्ञानिक या भावनात्मक कारकों का परिणाम नहीं होती हैं, अपितु इनमें सामाजिक कारकों का भी योगदान होता है। अब अगर हम लोग सुसाइड के कुछ प्रकार को देखें तो खास करके इसके जो प्रकार होते हैं, इसमें एक तो आ जाएगा यूथेनेशिया। यूथेनेशिया का मतलब होता है मर्सी किलिंग, यानी दया मृत्यु। इसमें यह माना जाता है कि जब कोई व्यक्ति असाध्य रोग से पीड़ित है, तब वो इंडिविजुअल या उसके परिवार के लोग या उसके अभिन्न मित्र संबंधित व्यक्ति के लिए, उस पीड़ित व्यक्ति के लिए दया मृत्यु की मांग करते हैं, सरकार से मांग करते हैं। और दया मृत्यु दे देने पर उस इंडिविजुअल को, उस पीड़ित व्यक्ति को उस लाइलाज बीमारी, उस पीड़ा से मुक्ति मिल जाती है। भारत में अरुणा शानबाग मामले के बाद यूथेनेसिया का मामला बहुत तेजी से उठा था, जिसमें पिंकी वीरानी नामक एक सामाजिक कार्यकर्त्री थी। उन्होंने इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी किया था। ये बात समझ में आया? हालाँकि भारत में वर्तमान समय में पैसिव यूथेनेसिया की तो अनुमति है, लेकिन एक्टिव यूथेनेसिया की अनुमति अब तक नहीं है। पैसिव यूथेनेसिया का मतलब हुआ कि जो इंडिविजुअल बीमार है उसके लिए जो दवाएँ दी जा रही हैं, जो जीवन सहायक संयंत्र उसको लगाए गए हैं, धीरे धीरे उनमें कमी की जाए और उस व्यक्ति को पीड़ा रहित मृत्यु दिया जाए। ये क्या कहलाता है? पैसिव यूथेनेसिया। एक्टिव यूथेनेसिया में हम लोग कह सकते हैं कि इंजेक्शन लगाया, तुरंत काम खत्म। तो इसकी अनुमति भारत में नहीं है। भारत में अनुमति किसकी है? पैसिव यूथेनेशिया की। दूसरा कह सकते हैं थाटफुल। थाटफुल का मतलब हो गया कि कोई इंडिविजुअल जब अपना जीवन पर्याप्त रूप से जी चुका हो, यानी वो अस्सी नब्बे सौ साल जी चुका है, अपने सारे लोगों, पूरे परिवार की सारी देखभाल कर चुका है, उसके बाद अगर वो इंडिविजुअल चाहे कि मैंने जीवन में सारा कार्य कर लिया है, उसके बाद अगर वो मृत्यु की मांग करे, हालाँकि भारत में इसकी अनुमति नहीं है। अगला होता है रिलीजियस। रिलीजियस रिलीजियस का मतलब हो गया धर्म के नाम पर या धर्म के लिए लोग अपन आत्महत्या कर लें, मृत्यु को वर्ण कर लें, तो वो कैसा हो जाएगा? रिलीजियस। अगला होता है अल्ट्रुइस्टिक। अल्ट्रुइस्टिक का मतलब होता है दूसरों के उपकार में, यानी दूसरों की सहायता करने में अगर किसी की मृत्यु हो जाती है। और अगला होता है इगोइस्टिक या डिस्ट्रेस। ये होता है जब इंडिविजुअल डिप्रेशन में हो, ज्यादा परेशान हो, और उसके बाद वो इंडिविजुअल अगर आत्महत्या कर ले तो उसको इगोइस्टिक या डिस्ट्रेस सुसाइड कहते हैं। ये बात समझ में आया?
तो इस मुद्दे से जुड़ा हुआ सवाल प्रीलिम्स में भी आ सकता है और मेंस में भी पूछा जा सकता है। इसलिए इस पर लिखने का भी प्रैक्टिस कीजिएगा कि अगर मान लो एस्से टाइप में आ जाता है तो कैसे लिखेंगे, ये भी आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए, और प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जाए तो वो भी आप कर पाए। ये बात समझ में, जैसे आईपीसी की धारा 309 क्या है, या पूछ लेगा कि डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अनुसार क्या आया है, या आईपीसी की धारा 309 खत्म किया गया कि नहीं खत्म किया गया, या इस पे सुप्रीम कोर्ट के कौन कौन से निर्णय आए हैं, या इसमें जो विधि आयोग है उसने कौन कौन सी सिफारिशें प्रस्तुत की हैं, या इसमें पूछ सकता है आपसे कि जो mental health care act pass किया गया किस सन में पास किया गया, उसके सेक्शन 115 एक, 115 दो क्या है, ये सारे क्वेश्चन आपसे प्रीलिम्स में भी पूछे जा सकते हैं। ये बात समझ में आया? तो चलिए इसको देखिएगा, पढ़िएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। क्लियर? तो आज यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।